स्टूडेंट्स, कल हम सभी ने मिमोसा प्लांट के बारे में पढ़ा था। आज हम सभी लिविंग थिंग्स ग्रो, मतलब लिविंग थिंग्स मीन्स होता है सजीव वस्तु, ग्रो मीन्स बढ़ना, इसके बारे में पढ़ते हैं। Look at your photographs when you were one year old and six year old. आप अपनी फ़ोटोग्राफ यानी कि तस्वीर को देखिए जब आप एक साल के थे और फिर छः साल के थे। Compare these photographs, compare means होता है तुलना करना। दीज फोटोग्राफ्स, इन पिक्चरों की कल्पना करिए। टू योर सेल्फ टुडे, जो आप अभी स्वयं हैं। डू यू लुक डिफरेंट, क्या आपको आप अलग दिख रहे हैं? श्योरली यस, वास्तव में हाँ। यू लुक डिफरेंट, आप अलग दिख रहे हैं। फ्रॉम बोथ द फोटोग्राफ, दोनों तस्वीरों से। दिस इज बिकॉज, यह इसलिए है क्योंकि यू हैव ग्रोन अप, क्योंकि अब आप कैसे हो चुके हो, बढ़ चुके हो। देखिए पहले आप छोटे से होते हो, फिर थोड़ा बड़े होते हो, फिर थोड़ा बड़े होते हो, होता है ना ऐसे ही। नेक्स्ट देखते हैं, लिखा है all living things grow. All mean सभी, लिविंग थिंग्स मीन सजीव वस्तुएं, ग्रो मीन्स बढ़ना, सभी सजीव वस्तुएं बढ़ती हैं। दिस मीन्स, इसका मतलब है that they increase in size, इसका मतलब यह है कि वे इंक्रीज मीन्स होता है वृद्धि करना, इन साइज मीन्स आकार में, उनकी आकार में वृद्धि होती है। दे ग्रो, वे बढ़ती हैं, टॉलर एंड वाइडर, लंबाई में, और वाइडर मीन्स होती है चौड़ाई में। A child grows into an adult, जो एक बच्चा होता है वो एक वयस्क में परिवर्तित हो जाता है। जैसे ये देखो बिल्कुल छोटा सा बच्चा होता है, फिर वो थोड़ा बड़ा होता है, स्कूल जाने लगता है, फिर वो और बड़ा हो जाता है, फिर अपने डैडी के बराबर आ जाता है, है ना। अब देखते हैं a chick grows into a hen, एक जो चूजा होता है वो किसमें बदल जाता है, एक हैन, हैन मीन्स होती है मुर्गी में बदल जाता है। अब देखते हैं a puppy grows into a dog, और एक जो पपी होता है, पपी को हम लोग कितना प्यार करते हैं, छोटा सा रहता है, हम लोगों को अच्छा लगता है ना, तो वो किसमें बदल जाता है, डॉग, डॉग मीन्स कुत्ते में। A calf grows into a cow, calf means होता है बछड़ा, और जो बछड़ा होता है वो किसमें बदल जाता है, काउ, काउ मीन्स गाय में। ऐसे ही देखिए जो प्लांट्स होता है, a seed grows into a new plant, सबसे पहले हम बीज डालते हैं, फिर छोटा सा पेड़ आता है, फिर बहुत बड़ा पेड़ बन जाता है, है ना। And a plant grow into a big plant, और जो पौधा होता है वो बिग प्लांट, बड़े पौधे में बन जाता है, और अ ट्री फिर एक पेड़ बन जाता है।
लिखा है have you ever seen your dolls teddy bear and your book growing क्या आपने अपनी डॉल को, टेडी बियर को और बुक को बढ़ते हुए देखा है? नो no, नहीं नहीं देखा क्योंकि वो कैसी होती हैं? Non living things non living things में होता है निर्जीव वस्तुएँ। Not grow जो निर्जीव वस्तुएँ होती हैं वो बढ़ती नहीं हैं। They do not grow in size ना ही उनका आकार बढ़ता है। आई होप आप सभी को वीडियो समझ में आ गई होगी। आप सभी लेसन को अच्छे से रीड करिए। Thank you everyone.